जहिन दोस्तो आसा करता हूँ आप सभी मेरे मित्रगड अच्छे होंगे दरसल दोस्तो पाकिस्तान के परदान मंतरी सहबास सरीफ ने दो तिन दिन पहले ही भारत के साथ बाच्चित करने की इक्छा जाहिर करीगी। और हीरा रब्बानी ने भी सहबास सरीफ के बयान से पला जाड़ लिया है। और वे कहती हैं कि पाकिस्तान दोनों देसों के बीस राजनीतिक सांती की दिसा में काम करने के लिए परदान मंतरी नरेंदर मोदी को एक अच्छा सहयोगी नहीं मानता। की एक पहंतपुन कोसिस करी थी। नेता चाहे मनमोहन सिंग हो अटल बिहारी वाचपई हो एक बार पाकिस्तान के साथ अच्छे संबंद स्थाबित करने की कोसिस सबने करी। लेकिन इस बात को पूरी दुनिया जान दिये कि भारत के द्वारा किये जाने वाले परियासों क के उपर पाकिस्तान हमेसा से पानी फिरता आये और पाकिस्तान के साथ किए गये अच्छे रिस्तों की सुरुवाद के कुछी महिनों बाद, पाकिस्तान की तरफ से उरी और पुल्वावा जैसे रोह Frankfurt देने वाले आतंगवादी हमले किये जाते हैं। सुजरलेंट के दाबोस में वर्ल्ड एकनोमिक फॉरम में हीना रप्पानी खान ये कहती है जब वे विदेश मंतरी के तौर पर भारत गई थी तो बहतर रिस्तों के लिए उन्होंने कड़ी मेहनत करी थी वर्तमान इस्तिती के मताबिक हम उस समय काफी बहतर इस्तिती में थे खान ने अपने इंटर्वियू में कहा कि पाकिस्तान अतीच से सबक सीख कर आगे बढ़ना चाहता है लेकिन उन्हें ऐसा लगता है कि भारत हमेशा से एक ऐसा देश था जिसे सभी धर्मों का अस्तित्तु था लेकिन अब ऐसा नहीं है हाला कि आप सभी मित्रों को बताना चाहूंगा कि भारत के उपर सवाल उठाने वाली है पाकिस्तानी अधिकारी सायद अपने मुल्क के हालातों से रूवरू नहीं है पाकिस्तानी लोग रोटी कपड़ा और मकान जैसी बेसिक जर्रतों के लिए हाई तौबा कर रहे है वहाँ के लोगों के पास नौकरी नहीं है